असला अलेकूम तो आज मैं बनाने वाली थी अशिरफ की फर्माईश पे गार्लिक ब्रेड तो गार्लिक ब्रेड तो मैं कुछ अलग टाइप का बनाती हूँ मगर अशिरफ ने बोला मम्मी जैसा डॉमिनोस का बनता है ना वैसा मुझे बना के खिला हूँ अभी तो हम डॉमि जो से न उसमें मिलता था, वैसा ही टेशी से लग रा था, है न, है न, तो यहां पर क्या करती हूमैं, उस के साथ में मैंने cold coffee भी बनाई थी, ये भी उसी की फर्माइच थी, तो चलिए बनाना स्टाट करते हैं, तो यहाँ पर मैंने एक बरतर ले हूँ उसमें मैं हलका कुनकुना दूद दाल दूँगी कम से कम एक कटोरी लीती मैंने आदा कटोरी एड़ कर दी मरबन ना अभी आवास देते हैं वक्त क्या हो गया अकिरफ कॉलेज से आ गया अभी यहाँ पर मैं दाल दूँगी दो चमज भरके एक्स आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा या मार्किक में मिल जाएगा नहीं है तो आप इसे इसकीप कर देना आदा चमज नमक का इस्तमाल करेंगे और इसमें डालनेंगे हम बैकिंग पाउडर आदा चमज डालेंगे जो केक के लिए इस्तमाल करते हैं वैसा मैं अपने स्टाइल में इसे बनाने की कोशिश कर दूँगी और हाँ गैस मैं इसे फर्स टाइम बना रही हूँ देखते हैं कितना अच्छा बनता है क्या नहीं बनता है वो तो अश्रव खाकर ही बताएगा इसे अच्छी तर से मिक्स करके 10 मिलिट के लिए रख दूँगी उसके बाद में मैंने इसमें 2-3 चमच लसून को बारीक बारीक कटिंग करके इसके अंदर एट कर दी यानि बारीक बारीक चॉप भी कर सकते इसके अंदर मैं पाव किलो मैरे का आटा भी एट कर दूँगी आप अपने हिसाब से कम्या जादा भी कर सकते अब मैरे का आटा सबके अच्छी तरह में आटा मलते हैं, सबसें मूटी मार से मली हुँ जासे हम घॵयव की दा तु क्यों पर भी में थे मैं रगा के मेरेइ 놓की इसके बरतन हो एकदम बराबर बोरियाह तो एगदम बराबर बोल रही। मैं खरे रहे के इतनी पॉपरिसनल तो नहीं कि さारा काम मैं खरे रहे है करो है भाई जमीन पर भैटके भी सारा काम कर लेती हूँ अब क्या करूँगी इसे उपर से भी तेल लगा दूँगी और नीचे से भी तेल लगा दूँगी और इसके ओपर एक कपरा धाक करना मैं इसे रख दूँगी कम से कम आप इसे आदे से एक घंटे के लिए रखना इससे क्या फाइदा होगा आपका जो डो है वो अच्छी तर से सॉफ्ट जाएगा और थोड़ा सा फूल जाएगा ज़ादा नहीं फूलेगा यहां पे देखिए मेरा ज़ादा नहीं फूला का थोड़ा सा इक्स कम हो गया था फूल था क्यूंgen यह भी मैं आपको बता देतीं क्योंकि हम इसके अंदर इस दालते हैं आद इस्ते सब्स दालते हैं हम इसको अब भागा लेंगे हैं वहाँत हैं तो थोड़ा तो बटर लगे गई, थोड़ा तो खर्चा करना पड़े गई है न सीफ, तो चलिए अभी मैं क्या करूँगी, इसे का एक गोल पेरा बना लूँगी, और मैं इसे अपने हिसाब से कटिंग कर रही हूँ, यह रेखिए कैसे मैं इसे कटिंग कर रही हूँ, एक त हम गोल पेरा बना लूँगी, जैसे के हम रोटी के लिए बनाते, रोटी तो हम सब बनाते है नॉर्मल वैसे ही सेम काम करना है, अभी हम क्या करेंगे, तीन पेरे को साइक में रख देंगे, एक पेरा हाथ में लेंगे, नीचे एक बरतन, एक क्या बोलते है इसे आती? पटल इसी स्टाइल से सारे काम करने आते है, मैं इतनी पॉपेशनल शेफ नहीं हूँ, अब मैंने इसे अपने हिसाब से चौरा कर ली, जितना मुझे इसकी चौराई चाहिए, अब यहां पे मैंने लीती, पांस से छे चमज बारी चौप की हुए लसून और मैंने चार से पांस अमुल बटर दाली थी और थोरा सा हरा धनिया दाल के इन सब को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर ली थी, अब मैंने इसको क्या की, इस जो रोटी बना के रखी हो ना, इस रोटी के ओपर चारो बाजू फैलाते हुए, मैंने इसे लगा दी, है ना, बहुत जबर्दस लग र पसंद है, वो ब्रैंड का चीज आप लेके इसके उपर कदू कस कर लेना, घस लेना घिसनी से, और घिसनी से घस के इसके उपर भरपूर जालना, चीज दालने में कंजूसी मत करना, जितने अच्छे से आप चीज दालेंगे ना, उतना इसका खाने में मज़ा आएगा, यह पानी निकाल के इसके उपर के दालना, खाने में मज़ा नि आएगा, अब यह कौन दालने के बाद में उपर से मैं दालूँगी थोड़ा सा चिली फ्लेक, चिली फ्लेक तो नॉर्मली सबके बार घर में रखा हुआ रहेता है, चुटकी भर दाल देना, और उसके बार में इसमें डाल दूँगी और गेनो, और गेनो अगर आपके पस नहीं तो इसकीप कर दीजिए ने तो मार्किक में आसानी से और गेनो बोलेगे तो मिल जाएगा, बरबर बर तो चलिए, अब यह सारी चीज़े दालने के बाद में मैं क्या करूँगी, इसे पलट दूँगी, पहली बार बनाई तो थोरा सा मेरे जो फट गया था, फिर भी मैंने अपनी हिम्मत को हारी नहीं, मैं बोली चाएग फटो या कुछ वो, मुझे तो आपको बना कर खिलाना है, और मुझे भी क्राए करना है कि देखना था मुझे के यह कैसा बनता है, तो यह देखिए थोरा स्सक्राइग यहाँ रिलिए अन् सहिस हाथों सी लोटीन, वी ए खरुप के रिले नहीं, बोली देखिए, दड़ लियुक जो घर में है अभी ये क्या करेंगे इसके उपर एक बटर पेपर रख देंगे बटर पेपर के उपर थोर असा बटर लगा देना अब बरश से घुमाते वे बरश नहीं तो चमच का भी यूज कर सकते अभी इसे काफी आराम से उठा के मैं इसके उपर रख दूगी अब ये क मैंने प्लेट ली हों वह साइस का मैंने टॉप लीं हो अब वह तोप के अंदर मैंने एक कटोरा उल्टा कर्के रख दी हों अभी उसके अब यह जो प्लेट हें वह ए रख दूगी और ग्यास को मैं मिद्यम पे कम यह से मीदियम पे मैं 10-15 मिलिक तक पकाऊंगी, बीच में आप चेक कर लेना 10-15 मिलिक में भी यह पका नहीं था, इसे कम से कम पकने के लिए एक घंटे से ज्यादा लग गया, बराबर बर्बर एकदम स्लो पे पकता है ये अगर आपके पास में आवन है तो आवन में भी पका सकते हैं, तो आवन मे क्रेक के ऊपर मैंने सेम बटर लगाई और उसके ऊपर थोड़ा सा बटर लगा दी और उसके ऊपर मैं ये गार्लिक ब्रेग लग दी अवन की अंदर आवन में डालने के बाद में आसिफ मैंने कितना रखी थी यह देज़ू सेल्चियस पर आदे गंटे के लिए दोनोर और चालू करके रखे थे हां बीच बीच में थोड़ा डर रही थी कहीं मेरा गार्लिक ब्रेड यह आवन में जलना जाए इसलिए मैंने दो से तीन बार आवन को खोल कर भी देखी आसिप मुझे चिला रहा था मम्मी आवन को चालू में खोलो मुझे पकाने आया मैंने वैसा पका के अश्रफ को दी और हां बहुत ही अच्छा मनाता आप लोग भी इस रेसेपी को जरूर बनाना आप लोग एक बर बनाएंगे तो आपको पता चलेगा कि यह खाने में कितना टेक्स्टी बनाता तो यहां पे बहुत ही गरम ता फिर भी बनाता और टेक्स्ती मनाता माना कि है गार्लिक बैा ज्यादा क्रिस्प नी होता है मेरे से क्रिस्पी ओ गया था मगर खाने में बहुत अच्छा लग या та कहा करता मैं एक तुछा सा मेने यहां पे खाके देखी मुझे तो में मेरे ना क्हांना मना ऑग敢 क्या करें बना और म मेरे डॉक्टर ना तो बोला है मुझे कहता थोड़ा बोदा महीरे में एक आदाबर खा सकते मगर मैं ज्यादा परेज करती हूँ उसके बाद में अश्रफ आ गया तो मैंने अश्रफ को बोली चल पहले तो थोड़ा सा मुझे खाकर बता कैसे बनाए तो यहां पर टेमाटो के के पारा तेरा दिख रहा है मगर टेंशन मत लेना खाने में कोई फरक नहीं था बरबना एक रहा तो चली अभी इसे भी मैं क्या करूंगी इसी तरह से चापू की मदद से जो मैंने लाइन मारी थी उस लाइन की उपर से इसे कटिंग कर लेना है है ना यह देखे यह में क्या दा लेंगे कस लिए मिक्सर का जार ले लेंगे और इसके अंदर मैं दालूंगी कॉफ्य आ तो कम से कम में एक गिलास भरके में दूद दा रही हूँ, कच्छे दूद का इस्तमाल करना है, बिल्कुल भी गरम दूद का इस्तमाल नहीं करना है, हाँ दूद को जब आप मार्किक से लेके आएंगे तो इसे फ्रीज में रख देना कि यह अच्छी तरह से चेल्ड और ठंडा हो जाए, ए हम ढ़क़न को बंद करेंगे और इसे अच्छी तरह से पीस लेंगे, एक दम अच्छे से पीस लेना, आप क्या करेंगे, यहां पर मैंने ली हूँ एक गिलास, गिलास को मैं चौकलेक सीरप से थोड़ा सा डार्निशिंग कर रही हूं, क्या करें लोड़े हैं? एक कप मैंने पीछने में डाली ती और एक कप मैं इसके उपर से सजाने में डालूँगी यह खाने में बहुत अच्छा लगता है मुझे बहुत पसंद है मगर आभी मैंने खा रही हो है ना उपर से थोरा तो थोरा सा कॉफी पाउडर देंगे है ना थोरा कॉफी पाउडर द चान्दी है मम्मी की रेसेपी भी बन जाती है और अश्रफ की फर्माइल भी पूरी हो जाती है अश्रफ कर तो मज़े हैं मज़े है ना इकरा है ना तो चले यहां पर मेरा काम खतम हो गया दूसरा गिलास में बना के आसिफ को दे दूंगी तो कैसी लगी आप लोगों को अफ परके सुनाता है तो मुझे बहुत खुशी होती है है ना और मुझे बहुत अच्छा भी रखता है मैं बोले में थोड़ा डगमगा जाती हूं मगर आप लोगों को मेरी बाते समझ में आती हैंगा नहीं बता देना